मिलकत धारण करी आफ्टर फर्मोईंग कॉंडोली टी कार्पोरेशन कम्पनी लिमिटेड तो ए कॉंडोली एज धारण करी छे एजिफ के ए कम्पनी नी छे तो अहिया कॉंट्राक्नों ब्रीज करवामा आव्यो अने स्पेसिफिक पर्फरमंस करावा माटे नी जे दाद अने सोलो मना केस नू अहिया reflection दईू अने एज बाबतनों अदालत द्वरास्विकार करवामा आव्यो के कम्पनी ए अलक एक्जिस्टन्स धरावे छे अने शेऱ्ोल्डर्स पन अलक एक्जिस्टन्स धरावे छे दिस इस दे फर्स्ट कारक्ट्रीस्टीक औफ ते मोडीनी मर्यादामाच बिजनेस करवानी चे अने एमा पन जे व्यक्तियों मेंबर थाय चे who are the members of company as a shareholder ते दरेक व्यक्ति पोते पोताना भाग पुर्ताज जवाबदार चे दरेक shareholder नी जे कोईपन जवाबदारी चे तेमना share नी किम्मत प्रमाणमा मर्यादित राखवामा आवे चे आ कम्पनीनु संचाल जेटली पन व्यक्तियों द्वारा करवामा आवे चे ते व्यक्तियों पोताना पर्सनली अलायेबल थता नथी व्यक्तियों रिते कम्पनी मां तेमनी कोईज जवाबदारी उभी थती नथी कोई पर व्यक्ति जे कम्पनी मां member होई they are liable to their share in the company they are not liable for their personal assets मारू जे कम्पनी मां रुकान छे धारों के X कम्पनी मां मैं 50,000 रुप्या ना share लिदेला छे तो मारी जवाबदारी 50,000 रुपया सुधी नीज थशे एना थी वधारे भाग हुँ मागी शकीश नहीं अने एना थी वधारे भाग कम्पनी मारी पासे थी मागी शक्षे नहीं दारों के हुँ कम्पनीनु संचालन करती हो तो ए संचाल अंधरम्यान जो मारा थी कंपनीने कोईपण भ्रकार न नुक्षान थाई तो मैं स्विकारेली जवापदारी पूर्तु जे नुक्षान रहेशे ए जवाबदारी पुरी करवा माटे मारा शेर माथी ज वसुल करवा मा आवशे, मारी पर्सनल एसेट ने एमाथी कोई टांच आवी शक्षे, नहीं, दर्रेक व्यक्तिये पोतेस विकारेली जवाबदारी पुर्ती जवाबदारी कम्पनी मा उभी थाय चे, जेने मर्यादित जवाबदारी नों सिध्धान केवा मा आवे चे, इटला माटेज कम्पनी नों महत्व समझावता, ली लिंगरे एवु जणाव्यू कि कम्पनी ए बेस्ट ओप्षन चे, कि जेमा तमें अनलिमिटेड प्रोफिट करी शको चो, अन्ने जरी जवाबदारी उभी थाय, तो इ एक व्यक्ती पोते रोकेला नाणा पूर्तिज जवाबदारी धरावे चे, एना थी वधारे प्रमाणमा एनी पासे थी जवाबदारी वसुल करी शकातू न थी, त्री जू लक्षन आवे चे, परपेच्यूल सक्सेशन, एनो अन्न थे थाय, कि कम्पनी अम्रूत अस्तित् एटले, एना सब्यों नाश थवाथी, कम्पनी नाश थई शक्तो न थी, परणतु एक सब्य जाय अन्ने बिजा सब्य आवे, ते शत्ता पन कम्पनी चालू रहे चे, आजे कोई पन व्यक्ती नी पोतानी पासे, जो कोई कम्पनी ना शेर होई, तो ए पोताना शेर, पोतान अपी शके छे, व्यक्ति म्रूत्य उपामे तो एना विल द्वारा एप बोताना वारस्दारने आ कमप्णीं ना शेर आपे छे तो व्यक्ती मृत्यू पामी पर कम्पनी मृत्यू नथी पामती मारी पासे Reliance Industries ना शेर होई तो हूम मृत्यू पामों तो Reliance Industry बन नहीं थे जै परन्तु मारा पची मारा कोईपन वारस्तार आ शेर ना मालिक बने छे एने कैवाई Perpetual Succession तो this is the third characteristic of company fourth is common seal and fifth is transferability of share common seal ना अर्थ ये थाई छे के जे व्यक्ती कुद्रती अस्तित्व धरावे छे ए व्यक्ती ओ पोतानी authenticity पोतानी authenticity आपवा माटे ए sign signature करे छे अवे company ए natural person ना होवा थी एनू physical appearance ना होवा थी एनू existence, एनी authenticity, एनू acceptance, एनू assurance एक केवरी ते रजू करी शके तो ए कंपनी पोताना seal द्वारा रजू करे छे seal एटले सिक्को पर एने कही शकाए तो आवा सही के सिक्का ने common seal कहवा मावे छे दरेक कंपनी नी पोतानी seal होई छे आ एनू फोर्थ कारेक्टरिस्टिक छे फिफ्थ कारेक्टरिस्टिक माँ transferability of share कंपनी ना share छे ते एक व्यक्ती पासे थी बीजी व्यक्ती माँ transfer करी शकाए छे वर्षो पहला आवा share certificate सावता हता इस share certificate माँ front पेज उपर कई व्यक्ती ना नामे शेर छे किटली संख्या मा शेर छे कया नंबर थी कया नंबर सुधी ये शेर छे अने किटली amount ना शेर छे कंपनी नू नाम एनी रजिस्टरड अफिस नू सरनामू आ तमाम वस्तुव फ्रन्ट पेज उपर लखवा मा आउती हती अने एना ओवरलीफ उपर पाचल ना भाग उपर एक टेबल अपवा मा आउतु हतु जे मा कंपनी माना शेर एक व्यक्ती बीजी व्यक्ती ने तबदील करे तो एनी विगतो भरवा माटे ना कॉलम आउता हता तो कंपनी जियारे शेर इश्यू करे त्यारे आवा स्टिफिकेज इश्यू करती हती जेनू स्थान हवे डीमेट अकाउंटे ली देलू छे कोई फिजिकल फर्म मा शेर आउता ना थी परन्तु अकाउंट नी अंदर नंबर मा शेर आवे छे नंबर साफवा मा आवे छे के एक्स नामनी व्यक्ति पासे एक थी 50 नंबर ना शेर से तो आवा शेर एक कोई पर व्यक्ति बीजी व्यक्ति ने ट्रांसफर करी शके छे एमा ट्रांसफर करवा माटे नी कोई मर्यादा आपेली न थी 50 शेर के 100 शेर जे भी व्यक्ती पासे होई ए एने गमे इतली वख़ ट्रांसफर करी शकाई चे X पासे थी Y पासे जही शके Y पासे थी Z पासे Z पासे थी N पासे N पासे थी O पासे गमे इतली संख्यामा एने ट्रांसफर करी शकाती होई छे ए एक एनू विशिस्ट लक्षन छे त्यार बाद छट्थू लक्षन जे आप जोई शक्ये छिए ते प्रमाणे सेपरेट प्रोपटी छे अने कैपेसीटी तू स्यू छट्था अने सात्मा लक्षन ने समझावा माटे एवु कई शकाए कि कम्पनी जे पह कारेक्टरिस्टिक प्रमाणे पोताना सभ्यो पासे थी जुदू अस्तित्व धरावे छे तो ए सेपरेट लीगल आइडेंटिटी ना कारणे कम्पनी पोते पोताना नामे मिलकत धरावी शके छे अने कम्पनी पोताना नाम थी मिलकत नू वेचान पन करी शके छे कोई पन कम्पनी ने पोताना नाम ती मिलकत धरावानो अधिकार छे अने साथे साथे पोताना नाम ती जवाददारी उभी करवानो इन सेंस के लोन लेवानो पन अधिकार छे तो कम्पनी पोते सेपरेट प्रापटी धरावी शके छे सेपरेट फ्रोम इट्स शेर होल्डर्स सेपरेट फ्रोम इट्स मेंबर्स अने छेलनो लक्षान जे छे के कम्पनी पोते कोईपन व्यक्ती उपर डावो करी शके छे अने कम्पनी नी उपर कोईपन व्यक्ती दावो क तो कम्पनी पोताना नाम थी अन्य व्यक्ति उपर कोईपन क्लेम करी शके छे अने कोईपन सिविल स्यूट माटे कम्पनी उपर दावो करी शकाई छे शा माटे सिविल स्यूट माटे दावो करी शकाई कारण के फ्रेंड्स कोईपन क्रिमिनल केस करवा माटे कोईपन व्यक्ति नूँ फिजीकल अप्यरंस होवो जरूरी छे कोईपन ओफेंसिस के जेमा शरीर नो उप्योग करवानों होई एवा फिजीकल इनवोल्ड ओफेंसिस कम्पनी करी शकती नथी अर्थात जेपन गुना नी सिख्षानू स्वरूप कैद नी सजानू होई एवी सिख्षाओ कम्पनी ने करी शकाती नथी करांके कम्पनी ने जेलमा पुरी शकाए ने इट है सेपरेट अडेंटिटी देन इट शेर होल्डर्स शेर होल्डर्स ने के मेंबर्स ने जेलमा पुर्वाती कम्पनी ने जेलमा पुरी एवो अर्थघटन करी शकातू न थी तो इटला माटे कम्पनी नी सामे मात्र सिविल स्यूट्स फाइल करी शकाए दीवानी दावाओज करी शकाए जेमा सिक्षाना भाग शरूपे मिलकतनी जपती होई शके अथवातो दंड नी वसुलात के नाणा किये दंड होई शके तो आज साथ कारक्टरिस्ट्रीक छे जे साबित करे चे के कम्पनी ए पोताना सब्य थी अलग अस्तित्व धरावे चे आने कैवाई डॉक्ट्रीन ओफ कॉर्पोरेट वेल के कम्पनी पोताना सब्य थी अलग अस्तित्व धरावे चे आठ कारक्टरिस्टिक मां आठमू कारक्टर आवे छे के फाइनांस कम्पनी ने पोतानी मिलकत छे एम कम्पनी पासे पोतानी मुडी पन होई छे अने ए मुडी मां वधारू करवा माटे ए अन्या स्टैचूटरी एक्जिस्टरंस पासे थी कोई पन प्रकारनू फाइनांस मि मेंबर्स द्वारा थाई छे बधाज मेंबर्स बेगा थे ने अमुग व्यक्तियों ने कम्पनी चलावानों हक आपे छे जे व्यक्तियों ने आपने डारेक्टर्स के वा तरीके ओड़के छे अथवा तो बोर्ड ओफ डारेक्टर्स आ डारेक्टर्स कम्पनी वती कम्पनी न पूरता संतोष साथे डिस्कूस करेला चे त्यार बाद नो जे एक नवो पॉइंट आमाथीच उत्पर्न थाई छे ते चे डॉक्ट्रीन ओफ कॉर्पोरेट वेल एनो अर्थे थाई के कांपनी हाज कॉर्पोरेट परस्नालिटी विच इस डिस्टेंग्ट फ्रॉम इट्स मे नीनी पोतानी अलग अस्तित्व चे तेना मेंबर थी अलग थाईने परंतु गणीवाखाद फ्रेंड्स आ जे सेपरेट आईडेंटिटी नो प्रिंसीपल चे एने अदालतो साइड मां मुक्य चे अने अमुक संजोगो मां शेयर होल्डर्स एज कंपनी चे अने कंपनी एवी मान्यता अदालतो स्विकारे चे जैने कहवाई चे लिफ्टिंग ओफ कॉर्पोरेट वेल्स लिफ्टिंग ओफ कॉर्पोरेट वेल्स वेल एटले पढ़दो कर्टेल जे कंपनी आने शेयर होल्डर्स वच्चे जे पढ़दो रहेलो चे जे पढ़दा थी कंपनी अल दो खसी जता कम्पनी आने शेर्होल्डर्स बन्ने एकज गणवामा आवे छे। जे मा सौथी पेल्लू आवे छे प्रोटेक्शन ओफ रेवेन्यू पोत्तानू रेवेन्यू ने रक्षन आपवामाटे जे कोईपण द्वारा करवामा आवे छे ए इंकम पर टैग्स चुकवामा नवे आवे जवाबदारी माथी छटकवामाटे जेरे कोईपण कम्पनी उजगी लेवामा आवे छे जेने प्रोटेक्षन ओफ रेवेन्यू ना टाइटल साथे स्विकारवामा आवेलो छे आनी अंदर एक खूब प्रच्चलीत ने अथेंटिक केस से के जे केस सर दिन्षो मानेक जी पेटीट द्वार ना नाम थी डिकलेर करवामा आवेलो छे अने आ केस नी अंदर एक कम्पनी फॉर्म करवामा आवेली हती के जे D नामनी व्यक्तिये फॉर्म करे ली हती अने एनों मुख्या उद्देश हतों के एनी पोतानी पॉर्सनल जे टेक्स लाअबिलिटी उभी ठयेली छे ए टेक्स लायाबिलिटी माथी छटकव माटे जे कोई पन इनकम उपर आ टेक्स उबो थवानी शक्यता हती ए इनकम एने एक कमपनी मां इन्वेस्ट करी दिदी औने एक कमपनी डी कमपनी ना नामे एने स्थापना करी अने पोतानी जे कोई पन आवी मिलकत अथवातो इनकम हती एने एने डी कमपनी नी मुडी मां स्थापित करी औने कमपनी रजिस्टर करे आपछी दिन्शो माने एक जीद्वारा आज ए मिलकत हती के नाणा हता ए नाणा डी नामनी व्यक्ती ने एज लोन आप्या छे ए रीते एने अपवामा आव्या समान्य भाष्यामा समझावी शकू के मारी पासे एक करोड रुप्या नी कोईक प्रकारना नाणा पड़े ला छे आ नाणा उपर जो हुँ एने बतावू तो मारी उपर टेक्स लायाबिलिटी उभी थाए अवे आ टेक्स लायाबिलिटी उभी न क परवा मांगती होँ तो मैं शुकर्यू के मारा एक करोड रूपया एक कम्पनी मा स्थापित करी दिदा अने एन नामनी कम्पनी उभी करी अने आन कम्पनी मां मारा एक करोड रूपया इन्वेस्ट करया अने एन कम्पनी ये पाच्छा मनेज एज लोन एक करोड रूपया आपया तो मारी जे नाणा हता रूपया हता ए रूपया हवे मैं एज लोन बतावया तो अमेशु कर्यू मारे जे रेवेन्यू लायाबिलिटी उभी थदी हती ए लायाबिलिटी दी संताडवा माटे में आ कम्पनी फोर्म करी। हकीकत मां कम्पनी मां जे नाणा चे ए माराच छे औने ए नाणा हुँ एज लोन पाचा कम्पनी पासे थी लवचु। तो आवु जे रेपन करवा आवे त्यारे कम्पनी अने शेर्होल्डेर्स डी अने दिंशु मानेक जी बन्ने एकज छे एवु मानी ने अधालते डुक्लेर करियू कि डी परषन जे सर दिंशु मानेक जी पे टीटता तेज कम्पनी छे अने एमने पोतानी करनी जवाबदारी माती छटकवा माटे कमपनी उभी करी छे माटे लायाबिलेटी वस शिफ्टेड टू द कमपनी अने कमपनी अने डी ने एकज मानवामा आवया अने आजे छे ती क्राइटेरिया प्रोटेक्शन ओफ रेवेन्यू मां कवर करवा मां आवेलो छे त्यार बाज बीजु जे क्राइटेरिया आवे छे exception to the principle के company अने shareholder अलग छे तेमा बीजु exception छे के prevention of fraud और improper conduct आज जोन्स वर्सिस लीपमेन नो केस से जेनी अंदर पाण कम बे पाटी जोन्स अने लीपमेन द्वारा करार करवा मां आवेलो हतो अने ए करार द्वारा जोने बाहेदरी आपेली हती के हुम मारी मिलकत ते लीपमेन ने आपिश परन्तु करार करे आ बाद आने लीपमेन करता वधारे सारी ओफर बीजी व्यक्ति पासे थी मली तो आने पोताने जे जमीन हती ए लीपमेन ने वेचवा न बदले अन्य व्यक्ति ने वेची दिदी अने इने वेचवा माते आने जे कमपनी फॉरम करी अने एक कमपनी फेटर आने आ जमीन आखू ट्रांसेक्शन करे लू हतु तो एवा संचोगोणी अंदर कॉन्टराक्ट मेश टोडवा माते थे ने एक खोटी कमपनी उभी करवा मां आवेली हती अने तेने केवाए के फ्रोड तो आवा फ्रोड ना जेवा ट्रांसेक्शन्स करवा माटे अत्वा तो करार माथी के सम्जूती माथी के एग्रीमेंट माथी पोतानी जवाबदारी पाची कैंची लेवा माटे जेरे कोई पन व्यक्ति कंपनी फर्म करे त्यारे एवा संचुगों मां अदालत कंपनी औने शेर होल्डर ने एकज गणे छे औने ए रिते ए ट्रांजेक्शन जाने के व्यक्ति ये करेलू छे औने कंपनी ये करेलू छे